मार्केट में से जो रेडिमेट पाइपिंग मिलती है उससे हम फैबरिक डोरी के इस तरीके से बना सकते हैं तो चलिए हम सीखते हैं इसे बनाना तो उसके लिए मैंने दो अलग-अलग रंग के रेडिमेट पाइपिंग ले ली है और इसी रेडिमेट पाइपिंग से हम फैब कर लूँगी एक और बात इसमें जुरूरी है कि इस पाइपिंग के बीच में कोई भी ज्वाइंट नहीं आना जाएए आप देखकर पाइपिंग को कट करें पाइपिंग के उपर हम एक और सिलाई लगाएंगे वो मैं आपको बताती हूँ उपर वाली सैड से यहां पर पक्का करते हुए साइड साइड में आपको दुबारा से सिलाई लगा लेनी है क्योंकि जो रेडिमेट पाइपिंग बनी होती है उसके साइड में जो सिलाई होती उसका थोड़ा सा टंका होता है जो बड़ा होता है और उसी के साथ आपको एक और सिलाई लगा लिनी है जो कि आपको बारीक बखिये पर लगानी है और इस सिलाई को लगाते वक्त आपको ये भी ध्यान रखने है कि आपकी जो सिलाई है वो डोरी के उपर नहीं आनी चाहिए क्योंकि अगर आपकी सिलाय रहा है जो डोरी के ओवर आजाएगी तो आपकी फैब्रिक टोरी भी नहीं निकलेगी इसलिए आप्पी जो शिलाय है डोरी के ओपर नहीं आणी चाहिए इसके लिए आप सिंगल फुट का भी इस्तेमाल कर सकते हो तो चलिए ये देखिए हमारे सिलाई लग चुकी है यहां से हम थोड़ा सा फैब्रिक कट कर दिंगे कट करने के बाद इसके बीच में जो धागे वाली डोरी होती है उसको इस तरीके से खीचना शुरू करेंगे हलका हलका सा स्टार्णिंग में आपने जो पाइपिंग के उपर से लाई लगाई है उसे पक्की करके ही लगाना है ताकि अभी जब हम डोरी को खीच रहे हैं तो आपकी ये डोरी है वो निकलना जाए दीरे-दीरे से आपकी जो फैब्रिक डोरी होगी वो पाइपिंग की तरफ अंदर को सरकने लगेगी जब आप ठेड को खीचेंगे ठेड को यहाँ पे खीचते जाएंगे जब आपकी डोरी हलकी सी बाहर निकलने शुरू हो जाए तो आप thread को छोटकर डोरी को पकड़ करें थोड़ी ही देर में हमारी जो fabric piping है वो बन के तियार हो चुकी होगी और इसी तरीके से आप ready made piping से भी fabric डोरी बना सकते हो तो आपको ये तरीका कैसा लगा है मुझे comment करके जरूर बता देना और इसी fabric डोरी से हम next वीडियो में design बनाने वाले हैं तो आप उस वीडियो को भी देखना मत भूलना तो चलिए ये देखिए हमारी fabric डोरी है पूरी तरीके से सीधी हो चुकी है आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो like जरूर कर देना और जो लोग मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे channel को जाते जाते सब्सक्राइब जरूर करते जाना पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो आज की वीडियो में इतना ही जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई